हेलो दोस्तों, मैं विवेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने how to learn channel पर। जैसा कि percentage में आप दो वीडियो देख चुके हैं, तो आज यहां पर तीसरा और लास्ट वीडियो लेकर के आए हैं, जिसमें आपको percentage के और जो बचे हुए टाइप्स थे उन टाइप्स को यहाँ पर हम लेने की कोशिश करे हैं। और यहाँ तक मैंने जितने टाइप हो सकते हैं सारे टाइप करने की कोशिश करी है। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने सारे टाइप करा दिए, बट अभी आपके एग्जाम में जितने ये पूछने पूछे जाने वाले होते हैं उनको लगभग जो अभी तक पूछे गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, उस टाइप के लगभग मैंने सारे क्वेश्चन यहाँ पर कराने की पूरी कोशिश करी है। और ऐसा नहीं है कि इन क्वेश्चंस को करोगे कोई नया क्वेश्चन आएगा, नया टाइप का आएगा तो आप कर नहीं पाओगे। इन्हीं क्वेश्चंस से आपकी इतनी प्रैक्टिस हो चुकी होगी, इतना आपको यहाँ पर चीज़ें मिल चुकी होंगी कि नई चीज़ भी आएगी ना आप तब भी उसको कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर इतना आपने सीख लिया है बेसिक में कि अगर कोई और भी क्वेश्चन आएगा तो आप लोग इसको कर पाओगे। ठीक है, चलते हैं देखते हैं क्वेश्चन किस टाइप का है। तो सबसे क्वेश्चन करने के पहले बात वही है, मैं बार बार वही कह रहा हूँ, तीसरे वीडियो में भी मैंने यही बोला कि यदि आपसे यहाँ पर पूछ लिया जाए 11 राइट वन बाई इलेवन कौन सा यहाँ पर पार्ट होगा, तो यहाँ पर आपको वन बाई इलेवन पता होना चाहिए, नाइन पॉइंट जीरो नाइन। अगर आपको कभी कहीं पे ये बोल दे twenty seven point two seven percent का प्रॉफिट हुआ है, तो twenty seven two seven का प्रॉफिट का मतलब यहाँ पर आप ये समझ जाएंगे कि देखो यहाँ पर ये आपका क्या है नाइन पॉइंट जीरो नाइन है। अगर हम इसमें मल्टीप्लाई अगर थ्री कर देते हैं तो ये आपका twenty seven point two seven बन जाता है। ठीक है, और यहीं से आपको ये समझना है कि वन बाई इलेवन की वैल्यू होती नाइन पॉइंट जीरो वन, तो थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये आपका यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा थ्री बाई इलेवन। तो अगर twenty seven point two seven का प्रॉफिट है तो मतलब ये हुआ यहाँ पर कि ये आपकी ओरिजिनल वैल्यू है और इतने का प्रॉफिट हुआ है तो इलेवन प्लस थ्री यानी वैल्यू फोर्टीन हो गई होगी। जैसे यहाँ पर वैल्यू इलेवन है ओरिजिनल, बट वन बाई नाइन का वन बाई इलेवन का मतलब वन का प्रॉफिट हुआ, तो ये इलेवन प्लस यहाँ पर ट्वेल्व होता है। ठीक है, तो इसलिए हम बता रहे हैं कि बहुत आसान तरीके से इनको कर पाओगे। और भी अभी हम एस आई, सी आई, डिस्काउंट ये सब ले करके आएंगे तो हर जगह देखिएगा हम इन्हीं चीज़ों का यूज करेंगे, percentage को फ्रैक्शन, फ्रैक्शन को percentage में किस तरीके से हम चेंज करते हैं। ठीक है, तो ये पार्ट आपको ज़रूर है पता होना चाहिए। अगर आपको ये पार्ट्स पता है one by fifteen, six right two by three percent होता है, तो ये वन बाई फाइव फिफ्टीन निकालो और six two by three answer कर जाओ। ठीक है, क्लियर है अच्छे से बात। तो इनको बहुत अच्छे से समझ लेना, याद कर लेना, रट लेना, चाहे कुछ भी करो लेकिन इनको जरूर याद कीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ वन है।
फर्स्ट नंबर क्वेश्चन यहाँ पर ये है, in an examination Anita score 31 marks and failed by 16 marks, Sunita scored 40% marks and obtained 56 more marks, 56 marks more than the those required to pass. Find the minimum marks required to pass. That means यहाँ पर दो कैंडिडेट हैं, एक है अनीता और एक है सुनीता। तो मान लेते हैं ये है हमारा एग्जाम यहाँ से लेकर के यहाँ तक, जीरो से स्टार्ट होता है और 100% मार्क्स तक जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, अनीता स्कोर 31%, तो मान लेते हैं यहाँ पर ये कौन है, ये यहाँ पर आ जाती है अनीता। अनीता के मार्क्स कितने हैं, 31% है। और यहाँ पे आपका जो पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया है वो ये यहाँ पर है, यहाँ पर आओगे तो आप पास हो जाओगे। तो ये जो आपका गैप है, ठीक है, ये यहाँ पे आपका जो गैप हुआ अनीता के मार्क्स और पासिंग मार्क्स, उसका गैप यहाँ पर क्वेश्चन पे दे रखा कितना है, 16 है। 31% अंक प्राप्त किए और 16 अंकों से अनुत्तीर्ण का मतलब फेल्ड हो गई, यानी 16 नंबर उसके और आ जाते तो पास हो जाती, ठीक है। सेकेंड कैंडिडेट है Sunita, score 40% marks and जो पासिंग मार्क्स है उससे 56 मार्क्स उसके ज़्यादा आ गए, मतलब यहाँ से उसके मार्क्स कितने ज़्यादा हैं, 56 मार्क्स ज़्यादा हैं। और यहाँ पर ये कौन है, ये है सुनीता, और सुनीता के मार्क्स percentage में कितने आए हैं, 40% है, तो यहाँ पर आपका ये 40% हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने क्या पूछा, ये पूछ रहे हैं उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक प्राप्त कीजिए, यानी जो पास वाला है ये percentage या मार्क्स निकालिए, जो पास परसेंट है वो कितने मार्क्स का है, ठीक है। अब देखो अनीता और सुनीता इन दोनों को अगर हम देखें, इन दोनों के बीच में percentage गैप कितना है, 31 से 40 अगर हम देखेंगे तो 9% का गैप है। मार्क्स का कितना गैप है, 16 और 56 हम ऐड करेंगे तो 9% की वैल्यू निकल के कितना आएगा, 72, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। तो हम यहाँ पे क्या करें, उसने पूछा है पासिंग मार्क्स के लिए पूछा हुआ है, तो देखो यहाँ पर अगर हम ये चीज़ कर दें, 40% की वैल्यू निकालें और माइनस फिफ्टी सिक्स कर दें या 31 की वैल्यू निकालें प्लस 16 कर दें तो पासिंग मार्क्स पता चल जाएगा। तो यहाँ 31% की हम वैल्यू निकालते हैं, 31% कितनी वैल्यू आएगी, 9 से डिवाइड हुआ 8 से, 8 का मल्टीप्लाई कराएंगे तो 8 वन जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो ये आपका 248 आएगा। यानी 31% यहाँ पे मार्क्स कितने हो जाएंगे अगर हम बात करें, three one sorry three two two forty eight, और 248 में 16 अगर ऐड कर दें तो पासिंग मार्क्स हो जाएगा कितना आपका, इसमें ऐड करेंगे तो आपका ये 264 बनेगा। तो पासिंग मार्क्स कितना होगा, 264। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। ये बात क्लियर हो रही कि नहीं हो रही? जो 248 थे उसमें हमने 16 ऐड किया तो हमको यहाँ मिला कितना, 264, 8 4 16, 2 4 1 5 1 6, यहाँ पर 264 आ जाएगा। अच्छे से बात क्लियर होगी। चलिए सेम क्वेश्चन है, एक और प्रैक्टिस के लिए आपके लिए रखा है। गीता ने 30% अंक प्राप्त किए और 50 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गई। तो एज इट इज डायग्राम यहाँ पर बनाइए। ये है सुनीता, सॉरी यहाँ पर है गीता। गीता को 30% मार्क्स मिला और पासिंग मार्क्स की अगर हम बात करें तो पासिंग मार्क्स यहाँ पर है। इतने मार्क्स अगर लाओगे तो आप पास हो जाओगे। कितने मार्क्स, 50, 50 मार्क्स, यानी जो ये गैप है ये कितने नंबर का है, 50 मार्क्स का है, ठीक है। जबकि 45% अंक प्राप्त करने वाले संदीप ने परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंकों से 25 अंक प्राप्त ज़्यादा किए हैं। तो ये आपका पासिंग, पासिंग मार्क्स से कितना मार्क्स उसका ज़्यादा है, 25 मार्क्स ज़्यादा है, ठीक है। ये किसका है, संदीप का है। और संदीप का मार्किंग percentage में कितना है, 45%। तो वही चीज़ यहाँ पर आ जाती है। यहाँ पर हमको देखना ये है इन दोनों के बीच में percentage में कितना डिफरेंस है। 30 और 45 में डिफरेंस कितना, 15%। मार्क्स में कितना डिफरेंस है, 50 और 25, 75, ठीक है। तो 15% इक्वल टू 75 है। पूछा क्या है, यदि विमल ने 64% अंक प्राप्त किए तो उसे कितने अंक मिले होंगे। 15% वाली वैल्यू हमको पता है, 64% की वैल्यू हमको फाइंड करनी है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, 75 इंटू 64 डिवाइड में आपका आ जाएगा 15, और 15 से 15 फाइव जा 75, 5 का मल्टीप्लाई कर देंगे, 5 फोर जा 20, 5 सिक्स जा 30 और कैरी का 2, 320 आपका यहाँ पर ये आंसर बन जाएगा। तो ऑप्शन नंबर 320 के लिए सी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात अच्छे से। Next, A score 72 marks in one paper with maximum marks of 900। एक पेपर है 900 मैक्सिमम मार्क्स हैं जिसमें वो 72% मार्क्स लाता है, तो 72% की वैल्यू कितनी हो जाएगी? अगर मैं 72% यहाँ पे फाइंड आउट करूँ तो देखो 72% निकालो या फिर इसका 28% माइनस कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करें, 28% माइनस कर दो, 900 इंटू 28 अपॉन 100, जीरो कैंसिल कर दो, नाइन एट जा सेवेंटी टू, नाइन टू जा एटीन, एटीन और सेवन आपके पास टू फिफ्टी टू आएगा, ठीक है। अब 252 अगर हम इससे माइनस कर देंगे तो आपके पास आंसर आएगा 648, यानी 648, 648। अगर 72 की परसेंट की वैल्यू निकालने जाओगे तो भी बात वही आ जाएगी, ठीक है। एक चीज़ और हम थोड़ा सा आसान कर सकते हैं, 72 के बजाय अगर मैं 75 माइनस थ्री परसेंट कर दें तब भी तो ये आपका 72 ही आएगा कि नहीं आएगा। अब 75% की अगर हम बात करें तो 75% को फ्रैक्शन में थ्री बाई फोर लिख सकते हैं, ठीक है। और थ्री बाई फोर की अगर हम बात करेंगे तो 900 इंटू थ्री बाई फोर कर दीजिए, फोर से करोगे फोर टू जा एट, फिर फोर टू जा एट और फोर फाइव जा, तो ये आपका कितना बनेगा सिक्स सेवेंटी फाइव बनेगा। बट माइनस थ्री परसेंट और करना है तो थ्री परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, वन परसेंट की वैल्यू नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, इसमें से माइनस कर दो, फिफ्टीन से सेवन जाएगा तो एट आएगा, फिर यहाँ पर सिक्स से टू जाएगा तो फोर आएगा और यहाँ पर सिक्स फोर्टी एट, अगेन देखोगे सिक्स फोर्टी एट आंसर आ जाएगा। आपको जैसे भी लगता है आसान उस तरीके से कर जाओ, इसमें कोई वाली बात नहीं है कि नहीं नहीं ऐसे ही करो। क्लियर है बात अच्छे से? चलिए नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं। अगला यहाँ पर बोला हुआ है और दूसरे पेपर में 700 के अधिकतम अंक के साथ 80% प्राप्त किए, यानी एक दूसरा पेपर है जो कि मैक्सिमम मार्क्स उसके 700 है। 80% की अगर हम बात करें, देखो 1% की यहाँ पर वैल्यू 7 है, 1% इज इक्वल टू अगर 7 है तो 80% इक्वल टू कितना होगा, सेवन एट या फिफ्टी सिक्स, पाँच सौ साठ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम फिर 560 फाइंड आउट कर लिया, तो इसको हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये है आपका 80%, ये वैल्यू आएगी कितनी 560, इसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। अब उसका क्वेश्चन देखो, इन्होंने क्वेश्चन नेक्स्ट पूछा क्या है, किया क्या है। इन्होंने क्वेश्चन ये किया, यदि परिणाम दो पेपर के संयुक्त प्रतिशत, जैसे कि मान लो आपने जो ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन में एग्जाम देते हो तो percentage बनता है, तो वो आपके कंबाइंड बनता है, कंबाइंड रिजल्ट बनता है कि आपके ट्वेल्थ में 90% हैं, तो इसका मतलब है कि आपके सभी में 90 90 आए होंगे, बट अभी एक में यहाँ पर 72 है और एक में 80 है, लेकिन मार्किंग भी अलग-अलग है। तो यहाँ पर हम टोटल जो ये है इसको ऐड करेंगे, ये आपका कितना हो जाता है, 6 और 5 1100 हो जाएगा, और 60 और 40 ऐड करेंगे तो ये आपका 108 बन जाएगा। तो इस तरीके से ये आपका 1208 बनेगा। टोटल मार्क्स इतने हैं, कितने में से टोटल मार्क्स हैं जरा इनको भी ऐड कर लो, ये कितना बनेगा 9 और 7 1600। तो आउट ऑफ 1600 किसी के मार्क्स 1208 है, तो टोटल कितना मार्किंग बनेगा, तो यहाँ पर हम करेंगे 1208 इंटू हंड्रेड, डिवाइड में आपके पास आ जाएगा यहाँ पर 1600, ठीक है। यहाँ तक कहानी क्लियर है।
तो यहाँ पर ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, जो कि हंड्रेड यहाँ पर पूरा कैंसिल होगा। सिक्सटीन से डिवाइड करते हैं, सिक्सटीन सेवन जा, सिक्सटीन सेवन जा होता है वन वन टू, बचेगा एट, एट्टी हो जाएगा, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी। अब देखो सेवेंटी फाइव वाला आंसर होगा तो सेवेंटी फाइव यहाँ टिक करो, निकल जाओ। अगेन यहाँ पर रिमाइंडर एट बचेगा तो हम पॉइंट लगा के जीरो बढ़ाएंगे, एट्टी, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, तो आंसर आएगा सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। बात अच्छे से क्लियर हो गई होगी किस तरीके से आंसर आया। चलिए नेक्स्ट नंबर है, in an examination 52% of the candidate failed in English and twenty uh, forty two percent failed in mathematics. If 17% failed in both the subject, then the percentage of candidate who passed in the both subject was. तो देखो यहाँ पर इनको हम करते हैं डायग्राम, वेन डायग्राम जिस तरीके से स्लॉग बनाते हैं ना उस तरीके से डायग्राम बना लेते हैं। अब यहाँ पर दो सब्जेक्ट हैं, ठीक है, एक है आपका इंग्लिश और दूसरा है आपका मैथमेटिक्स। और इसमें सबसे पहले हम फिल करेंगे जो कॉमन एरिया होता है, जो दोनों में फेल हुए होते हैं। दोनों में फेल कैंडिडेट कितना है, सेवनटीन परसेंट है। अब हम बात करेंगे इंग्लिश में। इंग्लिश में अगर 52% फेल हैं तो ये वाला जो सर्किल है 52 वाला है, तो 52 में 17, तो ये भी इंक्लूड हो जाएंगे 52 में। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 52 माइनस 17 करेंगे तो यहाँ पर आंसर आएगा कितना आपके पास, सॉरी 35, 35 17। तो ये वैल्यू यहाँ पर बनेगी, यानी ओनली इंग्लिश की बात करें तो वो 35% होंगे और इंग्लिश की बात करें तो 52 होंगे, ठीक है। और जो 17 हैं वो आपके मैथ्स में भी फेल हैं, बट जो 35 हैं ये ओनली इंग्लिश में फेल हैं बट मैथ्स में पास हैं। एज it is देखो यहाँ पर ये 42% आया, अगर 42 की बात करें तो आपके पास यहाँ पर 17 तो ये हैं ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये कितना आ जाएगा, यहाँ पर आपके पास आ जाएगा 25%। इतनी बात क्लियर है। अब ये जो आपका फिगर है, जो परसेंट दिया गया है, ये आपका टोटल बनता है। तो यहाँ भी एक बार हम माइनस करा देते हैं, 42 माइनस हम करेंगे 17, यहाँ पर आंसर आएगा कितना, 25, ठीक है। तो 25 ये बन गया। अब ये टोटल हम अगर ऐड करें 35 प्लस 17 प्लस 25 कितना बनेगा, 35 और 25 हो जाएगा 60, 60 में 17 ऐड करेंगे तो ये बनेगा 77। अब 77% ये क्या हो गए, ये तो हो गए आपके पास फेल्ड। तो पास की अगर हम वैल्यू फाइंड आउट करें तो 100% माइनस 77% आंसर आएगा आपके पास 23% है, जो कि आपको यहाँ पर पास्ड कैंडिडेट मिलेंगे, ठीक है। ये, ये जो कैंडिडेट होंगे वो आपके कौन से होंगे, पास कैंडिडेट हो जाएंगे। क्लियर है बात अच्छे से। आंसर कौन सा, ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता है।
Next, in an examination 60% of the student passed in, again उसी तरीके से डायग्राम बना लो। ये आपका इंग्लिश हो गया, ये आपका हिंदी हो गया, ठीक है। 60% इंग्लिश में, 70% पास हिंदी में है, 40% पास दोनों में है, तो 40% ये आ गया। अब 40 में से 60 है तो यहाँ पर कितना आएगा, 20 ही तो आएगा, क्योंकि इंग्लिश में टोटल अगर फिगर देखोगे, टोटल ये सर्कल देखोगे 60 मिलेगा। 40 कॉमन है जो हिंदी में भी फेल है। हिंदी में कितना था, 70, 70 में 40 ये हो गया, 30 ये बचेगा। हम इसको ऐड करेंगे, 20 40 30 टोटल ऐड करेंगे तो 90% ये हो जाएंगे कैसे कैंडिडेट पास। फेल की बात करेंगे तो 100 माइनस 90 is equal to 10% होंगे जो आपका यहाँ पर फेल होगा। तो 10% के लिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए। उस, यही उसने पूछा था फेल कितने हैं। Next, there are two candidate in an election, 20% of the votes do not cast their voters, ठीक है। और 12 राइट वन बाई टू परसेंट vote, साढ़े बारह की बात कर रहा है, और ये साढ़े बारह परसेंट है, इसको अगर हम पार्ट में चेंज करें तो ये कितना होगा, वन बाई एट के होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं पहले हमारे पास टोटल वोटर थे हंड्रेड, हंड्रेड में से 20% voter do not cast their vote, डालने ही नहीं गए, माइनस ट्वेंटी परसेंट करेंगे, 80 लोगों ने वोट डाला होगा। उन 80 में से वोट डालने वाले में से 12 right one by two votes are declare invalid, तो ये इनवैलिड हो गए कितना, यहाँ से माइनस कर देंगे कितना, 12.5%, और 12.5 का मतलब वन बाई एट कर दो, वन बाई एट करेंगे तो 10 कैंडिडेट होंगे जो कि यहाँ पर इनवैलिड हो जाएंगे, तो बचा कितना, 70, 70 वैलिड वोट हैं। ये वोट कैसे हैं, ये आपके वैलिड वोट हैं, और ये आपके कास्ट हैं जो वोट डाले गए हैं, और ये आपके यहाँ पर टोटल वोट है, ठीक है। ये यहाँ की कहानी है। अब अगली कहानी इन्होंने क्या यहाँ पर बोली हुई है, अब ये यहाँ पर बोल रहे हैं दो, अब देखो हार और जीत जो होती है वो आपके होती है वैलिड वोट्स पर, ठीक है। और वैलिड वोट में एक विनर है और एक यहाँ पर लूजर है। विनर वाले जो यहाँ पर जीतने वाला प्रत्याशी है उसको कितना 60% मिला, तो हारने वाले को कितना मिला होगा, 40% मिला होगा। क्लियर है बात इतनी। दो उम्मीदवार थे तथा 5600 वोटों से जीतता है। अब देखो 5600 वोटों से जीत गया, इसका मतलब है अगर हम percentage में देखें कितने परसेंट से जीता, 20%, तो 20% is equal to 5600 है कि नहीं, ठीक है। 100% टोटल वोट वैलिड कितने होंगे, 100% की वैल्यू यहाँ से हम निकालेंगे तो ये आपका आ जाएगा 28,000, अट्ठाईस हज़ार।
ठीक है, तो वैलिड वोट हमारे 70 हैं, ये 70 वाली वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर, वैलिड 28,000, 28,000 वोट वैलिड हैं। अब 28,000 वोट वैलिड हैं, ये तो 70 की वैल्यू आ गई। पूछा उसने क्या, पंजीकृत मतदाताओं की संख्या, पंजीकृत का मतलब रजिस्टर्ड वोटर कितने हैं, तो रजिस्टर्ड वोटर की अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो रजिस्टर्ड वोटर है हमारे पास यहाँ पर 100, ठीक है, तो 100 की हम वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे। 70 की वैल्यू अगर हम देखेंगे, आवाज़ कम करो, 70% इज इक्वल टू कितना है, 70% इक्वल टू है 28,000, ठीक है। 100% की वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट कर लो, 100% इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, तो अगर हम 70 से अगर हम डिवाइड इसको करें तो ये आपका कितना आएगा, फोर चार सौ आएगा। फोर हंड्रेड इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये आपकी वैल्यू आ जाएगी कितना, 40,000। तो टोटल जो वोटर्स हैं, टोटल वोटर्स हैं वो कितना होंगे, 40,000। इसी की वैल्यू उसने पूछी थी, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। I hope अच्छे से बात क्लियर हो रही होगी। In an election candidate X got 70% of the total valid vote. जो वैलिड वोट है उसका 70% उसको मिला हुआ है, ठीक है। तो मैं मान लेता हूँ वैलिड हमारे जितने भी होंगे 100% उसको लेट करेंगे। If 20% of the total votes were declared invalid, तो टोटल अगर मैं बात करूं, टोटल हमने वोट कास्ट करे कितने, 100, 20% इनवैलिड हो गए तो बचे कितने, 80, ठीक है। अब 80 होंगे, ये आपके कैसे हैं, ये आपके वैलिड वोट हैं और ये आपके यहाँ पर कास्ट हुए हैं जितने वोट पड़े। इतनी बात अच्छे से क्लियर हो रही होगी। अब यहाँ पर कह रहा है 20% votes were declare invalid and the total number of votes 64,000। Total number of जो वोट हैं वो 64,000 है। Then find the number of valid vote polled in favour of candidate, ठीक है। तो किसकी बात कर रहा है, एक्स के फेवर में कितने परसेंट वोट पड़े उसकी बात यहाँ पे कर रहा है। तो देखो अगर हम यहाँ पे बात करें टोटल वोटर की बात, टोटल वोटर कितने, टोटल नंबर ऑफ वोट 64,000 है, नहीं सॉरी 6,40,000 है। फाइंड द नंबर वोट, जो वोट पड़े हैं वो कितने पड़े थे, 100%, ठीक है। अब 100% वोट तो पड़े हैं, बट इसके फेवर में कितने हैं तो वो तो वैलिड में देखा जाएगा। तो यानी 100% वाली वैल्यू आपको यहाँ पर गिवन है 6,40,000, ठीक है। तो हमको 80 वाली यहाँ पे वैल्यू निकालनी है। अगर 100 वाली वैल्यू ये है तो 80 वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी 5,12,000।
ठीक है। अब इस पाँच लाख बारह हजार में इसको सेवेंटी परसेंट मिला है, तो एक को अगर सेवेंटी तो दूसरे को यहाँ पर थर्टी परसेंट मिला होगा, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो सेवेंटी परसेंट की वैल्यू हमको यहाँ पर फाइंड आउट करनी है, तो सेवेंटी परसेंट यहाँ से फाइंड कर लेते हैं। टोटल हमको यहाँ पर पता है ही कितना, पाँच लाख बारह हज़ार इंटू सेवेंटी टू अपॉन में आपका हंड्रेड आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, ज, अच्छा सेवेंटी टू परसेंट यहाँ पे फाइंड आउट करना है। अच्छा सॉरी मैंने यहाँ पर गलत लिख दिया है, ये आपका सेवेंटी परसेंट है। तो देखो यहाँ पर क्या आ जाएगा, दो ज़ीरो आ जाएंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है, सेवन वन जा सेवन और कैरी का वन, ये आपका यहाँ पर फिफ्टीन। अगेन एक बार इसको करते हैं, तो ये टोटल आपके यहाँ पर क्या है, ये हुए आपके वैलिड, ठीक है। हालांकि वैलिड तो 80% था, ये टोटल वैलिड है और वैलिड वोट में ही इसको 70 मिलेगा। तो 70% की वैल्यू हमको यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो अगर देखो, अगर मैं यहाँ पे 10% की बात करूँ तो 10% की वैल्यू ये हो जाएगी, तो 70% की बात करूँगा तो 7 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 10 गुना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम ऐसे भी निकाल सकते हैं, चलो प्रॉपर तरीके से, पाँच लाख बारह हज़ार इंटू हंड्रेड सॉरी सेवेंटी अपॉन में आपके आ जाएगा, यहाँ से दो जीरो कैंसिल कर दो तो यहाँ पर दो जीरो ये आ गए, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, कैरी आपके पास हो जाएगा वन, सेवन वन जा सेवन और वन एट हो जाएगा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, कोई आपके पास कैरी नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको मिलेगा three lakh fifty eight thousand four hundred, option number आपका यहाँ पर फर्स्ट करेक्ट हो जाता है। क्लियर है बहुत अच्छे से। Next, two candidate were elected in the election. In this election five thirty vote were declare invalid. The winning candidate get sixty two percent of the total votes and wins by six forty eight vote. What is the total number of vote? सबसे पहले देखो यहाँ पर हम वैलिड वोट निकालेंगे। वैलिड वोट कैसे निकालेंगे, दो कैंडिडेट थे, ठीक है। अब यहाँ पर विनिंग कैंडिडेट है उसको सिक्सटी फोर टू परसेंट मिलते हैं, तो जो लूजर होगा उसको कितना मिला होगा, थर्टी एट परसेंट मिला होगा, ठीक है। अब इनके बीच में डिफरेंस कितना, अगर हम बात करें number of vote win by percentage में ये कितने से जीत गया, अगर percentage में इसको हम देखेंगे तो ये यहाँ पर कितना, आ, ये फोर्टी बनेगा, यानी आपका ये ट्वेंटी फोर, ठीक है, एट और फोर थर्टीन, थ्री टू फाइव और सिक्स, ट्वेंटी फोर परसेंट, ट्वेंटी फोर परसेंट की वैल्यू आपको गिवन है सिक्स फोर्टी एट।
ठीक है। और जो यहाँ पर आपके वैलिड वोट रहे होंगे वो तो अपने आप में हंड्रेड परसेंट रहे होंगे, तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल दो, six forty eight into hundred divided by twenty four, four से डिवाइड करेंगे सिक्स, फोर से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अगेन यहाँ पर हम डिवाइड कर लेते हैं, सिक्स से डिवाइड करो तो ये आपका बनेगा वन जीरो एट। अब वन जीरो एट में ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर लो, ट्वेंटी फाइव एट जा टू हंड्रेड, टू हंड्रेड के यहाँ पर जीरो आ जाएंगे, ठीक है, दोनों, और ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर टोटल आपका कितना बनेगा, पच्चीस सौ बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, क्लियर है बात। पच्चीस अट्ठे दो सौ, कैरी दो, अच्छा ट्वेंटी सेवन हंड्रेड बनेगा, कैरी का भी आपका टू था, तो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड हैं ये आपके यहाँ पर क्या आ जाएंगे, टोटल वोट। बात क्लियर है, ये वैल्यू आपको यहाँ पर मिलेगी ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, ये हैं आपके वैलिड। पूछा क्या कुल वोट पड़े कितने, कास्ट पूछ रहा है, तो इसमें से हुआ क्या था, फाइव थर्टी वोट थे वो आपके यहाँ पर इनवैलिड डिक्लेयर हो गए थे, तो इसमें फाइव थर्टी और हम ऐड करेंगे तो zero three two three, three two three zero, option number D correct होगा। टोटल वोट आपके पड़े थे, ये आपके कास्ट वोट्स हैं, ठीक है, ये वोट आपके टोटल पड़े थे। चलिए, चमन, अरशद और जगजीत ने कोई चुनाव लड़ा था, डाले गए सभी वोट वैध थे। तो देखो तीन लोग यहाँ पर हैं, चमन है, अरशद हैं, जगजीत हैं। अरशद को कुल वोटों का थर्टी फाइव परसेंट मिलता है। अब देखो कुल वोट हमको यहाँ पर पता नहीं है, हमको यहाँ पर कहीं ना कहीं मानना पड़ेगा। देखो थर्टी फाइव परसेंट है, फिर कह रहा है चमन को थर्टी फाइव वोटों में से चौदह वोट मिले, विजेता को सबसे कम वोट पाने वाले से चार हज़ार नौ सौ पचास अधिक मिले। तो डाले गए सभी मतों की संख्या कितनी है, that means वो वैलिड वोट की बात कर रहा है। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हम अपना ऑब्जर्वेशन लगाएंगे। यहाँ पर हमें टोटल वोट तो नहीं पता, तो एक तरीका ये होता है कि एक्स मानना पड़ेगा। एक्स मानोगे तो कहीं ना कहीं बहुत ही आपको कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। ऐसे में हम मान लेते हैं दो जगह थर्टी फाइव थर्टी फाइव है, अच्छे से डिवाइड भी हो जाएगा, तो हम कर लेते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं percentage आएगा। तो पैंतीस सौ मान लो, टोटल वोट पैंतीस सौ है, तो पैंतीस सौ का अगर हम पैंतीस परसेंट निकालने जाएंगे तो ये हमको ये कितना मिलेगा, बारह पच्चीस, ठीक है। तो बारह पच्चीस तो इसको मिल गया। अब पैंतीस सौ में से पैंतीस में चौदह मिलते हैं, तो पैंतीस सौ में से इसको कितना मिलेगा, पैंतीस सौ इंटू फोर्टीन अपॉन आपका आ जाएगा थर्टी फाइव। तो फोर्टीन वोट आउट ऑफ थर्टी, तो यहाँ पर ये हंड्रेड हो गया, और हंड्रेड इंटू फोर्टीन करोगे तो इसको यहाँ पर मिलेगा कितना, फोर्टीन हंड्रेड।
अब देखो टोटल इसको अगर हम ऐड करेंगे तो ये कितना बन जाएगा, 14 और 12, 26, 25 बनेगा, 26, 25 बनेगा। तो मेरे पास जो रिमेनिंग बचेगा वो बचेगा 875। तो ये हो जाएगा किसका, जगजीत का। इतनी बात अच्छे से सभी को क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ पर उसने बोला है कि जो विजेता है उसको सबसे कम, अब यहाँ पर विजेता कौन, विजेता तो यहाँ पर आपका हो जाएगा अरशद, क्योंकि इसको सबसे ज़्यादा वोट मिले 1400 और सबसे कम वोट मिले हैं इसको, ठीक है। तो इससे इसको कितने ज़्यादा, मेरे अकॉर्डिंग अगर देखें तो कितना ज़्यादा वोट मिला है, तो यहाँ पर ये इसको मिला है 525, ठीक है। इसको अगर हम माइनस कराएंगे तो 525 आएगा। इतनी अच्छे से बात क्लियर है। माइनस करा लो, 10 से 5 जाएगा 5, 9 बचेगा, 9 से 7 जाएगा 2, और यहाँ पर आपका 13 बचेगा और 13 से 8 जाएगा तो 5। मेरे अकॉर्डिंग 525 है, बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है 4950। पूछ क्या रहा है, डाले गए सभी मतों की संख्या। तो मैंने डाले गए कितने माने थे यहाँ पर 3500, तो 3500 की वैल्यू कितनी होगी, 3500 की वैल्यू हमको यहाँ फाइंड आउट करनी होगी। 4950 into three five double zero upon five twenty five. क्या करेंगे, 25 से एक बार डिवाइड करके देख लो, 25 से डिवाइड करेंगे, 25 टू जा 25 वन जा, ठीक है, और 25 से इसको कर दीजिएगा, 25 वन जा 25 बचेगा 10 100 हो जाएगा, 25 फोर जा 140 बचेगा, ठीक है। 7 से डिवाइड करेंगे, 7 टू जा 20, 7 थ्री जा यहाँ पर 3 आएगा, 3 से इसको डिवाइड कर दो, 3 वन जा 3, 19 हुआ, 3 सिक्स जा 18, बचेगा 1, 3 फाइव जा 15, इतना आ गया। अब इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, कितना मल्टीपल करना है, ये 3 यहाँ पर कैंसिल हो गया, 1650 इंटू ट्वेंटी, तो दो जीरो आपके पास आ गए, <clears throat> टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, टू वन जा टू और वन कैरी का थर्टी थ्री थाउजेंड। ऑप्शन नंबर यहाँ बी आपका करेक्ट हो जाएगा। टोटल कितने वोट पड़े थे, 33,000। क्लियर है अच्छे से बात। Next, a salesman gets a commission on total sale at 9% if the sale is exceeded rupees 10,000, he gets an additional commission as a bonus of 3% on the excess of sale over 10,000. If he gets a total commission rupees 1380, then the bonus he received is. एक बार इसको आप कीजिएगा, चलिए तो देखो यहाँ पर कह रहा है कि अगर कोई कैंडिडेट है उसको कमीशन 9% दिया जाता है, कब, जब तक वो 10,000 की शॉपिंग करता है, और 10,000 से ज़्यादा की कमीशन मतलब शॉपिंग करेगा, सेल करेगा, सॉरी, ठीक है, ज़्यादा सेल करेगा तो उसको 3% एज अ बोनस दिया जाएगा। एक टारगेट दिया गया मह-, महीने में, मान लो कि अगर आप 10,000 की शॉपिंग मतलब सेलिंग कर दोगे, प्रोडक्ट बेच दोगे, तो उसमें से आपका 9% कमीशन है। लेकिन अगर 10,000 से ज़्यादा की आप सेलिंग करके आओगे तो आपको 3% एक्स्ट्रा बोनस भी दिया जाएगा। यानी जो 10,000 के ऊपर, मान लेते हैं यहाँ पर अच्छे से समझो, आपने 10,000 की सेल की तो आपको इसका 9% कितना मिलेगा, 900 रुपये। लेकिन इसी जगह आपने 10,000 प्लस 2,000 और, तो 10,000 के ऊपर 2,000 की और आपने सेल करी तो इस 10,000 पे तो आपको 9% ही मिलेगा, 900, ये कितना 9%, बट यहाँ पे आपको 9% तो मिलेगा ही मिलेगा, प्लस 3% बोनस, तो टोटल यहाँ पर 12% मिलेगा। तो इसका 12% कितना हो जाएगा, ये आपका 240 रुपये बनेगा। इतनी बात अच्छे से क्लियर है। अगर ये एक्स्ट्रा बोनस ना दिया जाता तो हमको सिर्फ 180 रुपये और मिलते 2000 पे 9% की रेट से। यहाँ पे ये बात क्लियर हो गई होगी अच्छे से कि क्या मैं बताना चाह रहा था, आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अब यहाँ पे बात ये आती है कि उसने टोटल कितना कमाया कमीशन के थ्रू, टोटल उसने यहाँ पर कमाया है 1380। अब देखो 1380 उसने कमाया है। अगर उसने सिर्फ 10,000 की ही सेल करी होती तो उसको 900 रुपये मिले होते, बट उसने ज़्यादा की करी है तो एक चीज़ तो जान लो, इस पहले 10,000 पे तो 900 मिले ही होंगे, तो 900 हम माइनस करा देते। 900 माइनस कराएंगे तो आपके पास कितना आएगा, 480 आएगा। ये जो 480 आया तो यहाँ पे क्या करा आपने, ये 480 आया, ये 10,000 से ऊपर की सेल पे आया होगा तो 900 यहाँ पे आ गया। अब प्लस 10,000 की और सेल हुई होगी तब आपको जाके प्लस 480 रुपए और मिले होंगे। अब ये जो 480 मिले होंगे, ये देखो यहाँ पर कितना 9% मिल रहा था, यहाँ पर कितना मिला होगा, ये 12% मिला होगा। जो भी वैल्यू होगी उसका 12% होगा 400, यानी कि आप कह सकते हो 12% इज इक्वल टू 480 है। तो 100% की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से अगर हम निकालें तो 480 इंटू 100 डिवाइडेड में आपके पास आ जाएगा कितना, 12, फोर जा फोर्टी एट, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा टोटल, ये आपका बनेगा 4000। तो आप यहाँ पर क्या बोलोगे, आपने यहाँ पर 4000 की एक्स्ट्रा शॉपिंग करी है, सेलिंग, सेलिंग करी 4000 की, ठीक है। एक्चुअली इनका आप क्वेश्चन देखते हैं, इनका क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये है यदि उसे कुल तेरह सौ अस्सी रुपये का कमीशन मिलता है तो प्राप्त बोनस कितना है? तो देखो बोनस कितना मिला होगा, चार हज़ार की उसने एक्स्ट्रा करी है, बोनस कितना मिलता है तीन परसेंट, चार हज़ार का तीन परसेंट निकाल दो, चार हज़ार इंटू तीन बटे सौ कितना एक सौ बीस आएगा। तो ये इसका यहाँ पर बोनस बोनस बनेगा। तो जो चार सौ अस्सी है इसमें आपका कमीशन है नाइन परसेंट प्लस आपका बोनस है एक सौ बीस रुपये और आपका यहाँ पर तीन सौ साठ रुपये जो आपको यहाँ पर सेल पे कमीशन दिया जा रहा था वो था। क्लियर है? तो आंसर यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक सेल्समैन को उसके द्वारा दी गई कुल बिक्री पर बारह परसेंट कमीशन और पंद्रह हजार रुपये से अधिक की बिक्री पर एक परसेंट के बोनस की अनुमति है। यदि सेल्समैन की कुल कमाई, that means उसने टोटल इतने रुपए कमाए हैं, किससे, कमीशन प्लस उसके बोनस से इतना कमाया है, और यहाँ पर पंद्रह हजार के ऊपर की बिक्री पर ही उसको एक परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा। तो सबसे पहला काम आपका ये होगा पंद्रह हजार कितना बारह परसेंट मिलेगा, तो यहाँ पर पंद्रह हजार का बारह परसेंट निकालो, बारह परसेंट कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा यहाँ पे अट्ठारह सौ रुपये प्लस यहाँ पर कुछ और सेल करी होगी, टोटल उसकी कमाई कितनी है सात हज़ार छः सौ पचास रुपये, जिसमें से अट्ठारह सौ तो उसके पंद्रह हज़ार तक होंगे, बाकी का पैसा है वो ऊपर का होगा, और ऊपर कितना होगा बारह परसेंट तो मिलता ही मिलता है, प्लस एक परसेंट उसको बोनस मिलेगा तो थर्टीन परसेंट वाली वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर ज़ीरो आएगा, फाइव आएगा, सिक्सटीन से एट जाएगा तो एट आएगा, सिक्स से बन जाएगा फाइव। ये आपकी वैल्यू है कितने परसेंट वाली, थर्टीन। ठीक है, तो इसको हम बोल सकते हैं ये थर्टीन परसेंट की वैल्यू है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू यहाँ पर निकालते हैं, hundred percent is equal to five eight five zero into hundred upon thirteen. Thirteen से इसको डिवाइड कर दीजिएगा, थर्टीन से हम डिवाइड अगर करेंगे थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, बचेगा आपके पास कितना सिक्स, सिक्सटी फाइव, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको फोर फिफ्टी इंटू हंड्रेड कराओगे तो आंसर आपको मिलेगा कितना, पैंतालीस हज़ार। That means उसने पैंतालीस हज़ार की और शॉपिंग करी होगी, सेलिंग करी होगी, तब जाके उसको थर्टीन परसेंट के हिसाब से कितना पाँच हज़ार आठ सौ पचास रुपये और मिला होगा। ओवरऑल अगर हम देखेंगे, इसको हम टोटल प्लस करेंगे तो ये कितना बन जाएगा, ये आपका बनेगा सात हज़ार छः सौ पचास जो उसकी टोटल कमाई है।
यदि सेल्समैन की कुल कमाई इतनी है तो कुल बिक्री ज्ञात कीजिए। तो देखो बिक्री की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो बिक्री की बात करने के लिए देखो पंद्रह हज़ार की तो बिक्री उसने ये कर ही करी है, प्लस पैंतालीस हज़ार की टोटल ये बिक्री करी है, तो यहाँ पर टोटल पैंतालीस और पंद्रह कितना, साठ हज़ार बन जाता है। ये उसकी टोटल बिक्री है जो कि ऑप्शन नंबर वन में आपको मिल जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। क्लियर है बहुत अच्छे से, किसी को भी इसमें डाउट बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो आई होप आपको percentage का बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपने percentage अच्छे से समझ लिया है तो इसकी और भी प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि एग्जाम में जाओ, और हमने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही इस टाइप के क्वेश्चन जो बन सकते हैं और जो हो सकते हैं लगभग मैंने पूरी कोशिश करी है, हमने सारे टाइप लिए हैं। तो अब हम आगे लेकर के आएंगे आपके लिए S I, S I simple interest, साधारण ब्याज का जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो साधारण ब्याज। तो आप लोग एक काम कीजिएगा, साधारण ब्याज के बारे में कुछ ना कुछ थोड़ा पढ़ लीजिए, उसके बाद फिर थोड़ा सा आएंगे तो सवाल अच्छे से कर पाएंगे। एक चीज़ हमेशा किया कीजिए, जब हम किसी क्वेश्चन को यहाँ पर नया लाते हैं तो नए क्वेश्चन को लाने के लिए एक चीज़ ये कीजिएगा, जब क्वेश्चन आता है तो आपके पास वीडियो है, वीडियो को पॉज कीजिए, एक बार खुद से सॉल्व करो। अगर खुद से सॉल्व करने पे आंसर आता है तो वेरी गुड, आप अपने आप को एनालाइज कर पाओगे, अपने आप को देख पाओगे कि हम कहाँ हैं कहाँ नहीं हैं, ठीक है। तो ये ज़रूर किया कीजिए, और जब नहीं बनता है तो फिर आप वीडियो नेक्स्ट चला के देख लो कि अच्छा बना कि नहीं बना, ठीक है। तो इसी के साथ हम आपसे नेक्स्ट सेशन सिंपल इंटरेस्ट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.